Very good morning student. Once again I am here with a new video. I hope you all will be fine and enjoying your study at home with your parents. Before I start this video, take out your book and open page number 24. Student आज आपको क्या करना है? रिवीजन टाइम इसे भी सॉल्व करना है। सारी चीज़ें पढ़ा दी गई हैं आप लोगों को और सब कुछ समझ में भी आ गया होगा। बच्चों, आप सभी बहुत ध्यान से वीडियो को पूरा देखा करें, ठीक है? बहुत सारे बच्चे तो होमवर्क ही नहीं दिखाते हैं। अगर आप लोग होमवर्क नहीं करेंगे तो बच्चों इस वीडियो को बनाने का कोई प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा। आया समझ में? MATHS इतनी भी इजी नहीं है कि आप बिन पढ़े सब कुछ आपको आ जाए, ठीक है? कोई भी सब्जेक्ट इतना इजी नहीं होता कि बिन पढ़े सब कुछ आ जाए। आपको पढ़ना पड़ता है और ज़रूरी भी है। अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें कैसे आएंगी? खैर चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अब हम लोग एक्सरसाइज। तो देखिए आपको फर्स्ट प्रॉब्लम रिवीजन में फर्स्ट प्रॉब्लम क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, find the sum of the following, means इन सारे नंबर को प्लस करना है, ठीक है? प्लस करना मैंने सिखाया है, काफ़ी बार सिखाया है और आप छोटी क्लास में भी पढ़ के आए हैं। तो आपको आ, सिंपल इस प्रॉब्लम में क्या करना है, प्लस करना है। क्योंकि ये रिवीजन टाइम है तो मैं ज़्यादा सॉल्व करके नहीं दिखा रही क्योंकि मैं ऑलरेडी सारी चीज़ें पढ़ा चुकी हूँ। तो आज मैं बस बेसिकली ये बताऊंगी कि किसमें क्या करना है और आपको अपनी कॉपी में कौन-कौन सा वर्क करना होगा। तो क्वेश्चन नंबर ए से आपको अपनी कॉपी में करना होगा सी, ठीक है? सारे बच्चे अपनी बुक ओपन किए रहें और क्वेश्चन को नोट करते रहें कि आपको कौन सा होमवर्क करना है। तो आप अपनी बुक में क्वेश्चन ए में टिक कर लीजिए क्वेश्चन सी, क्वेश्चन सी को आपको अपनी कॉपी में सॉल्व करना है। बाकी सारे क्वेश्चन आप बुक में ही करेंगे, ठीक है? सिर्फ आपको क्वेश्चन सी को अपनी कॉपी में सॉल्व करना है। क्लियर हुआ बच्चों? सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सी को अपनी कॉपी में आप सॉल्व करेंगे। देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन बी, इसमें आपको क्या करना है, find the difference means minus करना है, ठीक है? अब देखिए यहाँ पर माइनस करते टाइम आप कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि यहाँ पे बीच में एंड लगा हुआ है। तो जो बड़ा नंबर है मीन्स आगे वाले नंबर से आप पीछे वाले नंबर को माइनस करेंगे, ठीक है? जब फ्रॉम लगा होता है तो पीछे वाला नंबर ऊपर आ जाता है और फ्रॉम के पहले वाले को नीचे राइट करके हम माइनस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे एंड है तो हम क्या करेंगे, जो बड़ा नंबर है उसमें से छोटे नंबर को माइनस कर लेंगे। तो आपको यहाँ पे कौन-कौन सा क्वेश्चन अपनी कॉपी में करना होगा, तो स्टूडेंट आपको क्वेश्चन बी और क्वेश्चन ए ये दोनों ही अपनी कॉपी में करना होगा। अब हम मूव कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सी और यहाँ पे क्या करना है, फिल इन द ब्लैंक। सारे बच्चे अपनी बुक को ओपन किए रहे हैं और साथ-साथ में क्वेश्चन को टिक करते रहें, नहीं तो फॉरगेट हो जाएगा।
देखिए अब आपको क्वेश्चन सी में क्या करना है, लिखा हुआ ना फिल इन द ब्लैंक्स. मैंने आपको सिखाया है एस्टीमेटेड सम। देखिए मैंने प्लस करने के लिए नंबर्स दिया एस्टीमेटेड सम करने के लिए, तो बहुत सारे बच्चों ने क्या किया, सिंपल प्लस करके दे दिया। बच्चों मैंने आपको तीन चार वीडियो में सिखाया है कैसे एस्टीमेटेड सम या डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं, तो आपको वो रूल फॉलो करके सम या डिफरेंस फाइंड आउट करना होगा। ठीक है बच्चों, जैसे मैंने बताया है कि आपको राउंड ऑफ नियरेस्ट हंड्रेड कैसे फाइंड करना होता है, तो आप लोग क्या करेंगे, पहले round off nearest hundred find करके उसके बाद उस नंबर को प्लस करेंगे। ठीक है, सारे बच्चे क्या करते हैं, डायरेक्ट ही नंबर को सम कर देते हैं। आपको डायरेक्ट सम नहीं करना है, पहले आप राउंड ऑफ नियरेस्ट थाउजेंड, जैसे यहाँ लिखा हुआ है राउंड ऑफ नियरेस्ट थाउजेंड, तो आप इन दोनों नंबर का round off nearest thousand find करिए और उसके बाद इनको प्लस कर दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे एक्चुअल सम लिखा है, एक्चुअल सम का क्या मतलब होता है, मीन्स हो गया कि इसी नंबर को, इस नंबर को आप सच एज प्लस करेंगे तो वो एक्चुअल सम हुआ। और ये एस्टीमेटेड सम क्या होता है, पहले आप इन दोनों नंबर का round off nearest thousand find करेंगे। ठीक है, इन दोनों नंबर का पहले round off nearest thousand find करेंगे और उनको प्लस करेंगे तो वो हो जाएगा एस्टीमेटेड सम। और इस नंबर को डायरेक्ट प्लस कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, एक्चुअल सम। ठीक है बच्चों, चीज़ों को समझने की आदत डालिए। आप लोगों को अच्छा लगता है कि सारी चीज़ें लिख कर दे दी जाएं और आप उसे कॉपी कर लें, तो आप ऐसी आदत छोड़ दीजिए। मैथ सीखने की चीज़ होती है, सिर्फ लिखने की चीज़ नहीं होती है। आप अच्छे से वीडियो को देखिए, समझिए और खुद से काम करिए। आया समझ में? जिन बच्चों को ये round off nearest ten hundred thousand नहीं फाइंड करना आता है तो आपकी क्लास की प्लेलिस्ट में ये तीनों वीडियो पड़ी हुई है, आप वहाँ पर जाकर देख लेंगे और उसके बाद इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे सेम प्रोसेस करना है। पहले आप एस्टिमेटेड सम निकालेंगे, फिर एक्चुअल सम राइट कर देंगे। ये वर्क आपको बुक में ही करना है, कॉपी में नहीं करना है। अब देखिए नेक्स्ट प्रॉब्लम है, नेक्स्ट नहीं है, इसी का सी और डी पार्ट है। तो यहाँ पे अब आपको SUBTRACTION करना है। ऊपर में आपने प्लस किया था, यहाँ पर आप माइनस करेंगे। सेम वर्क फाइंड करना है, चाहे प्लस करना हो या माइनस करना हो, एस्टीमेशन में कोई डिफरेंस नहीं होता। Round off nearest hundred, ten, hundred, thousand जिस तरह से प्लस के लिए फाइंड आउट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से माइनस के लिए भी फाइंड आउट करते हैं। बस लास्ट में हम लोग क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो आपको ये भी दोनों बुक, दोनों वर्क किसमें करने हैं, बुक में ही करना है। अब लास्ट में बचते हैं ये दो वर्ड प्रॉब्लम।
तो बच्चों ये आपको दोनों वर्ड प्रॉब्लम नहीं करने हैं, आप इसे कट कर देंगे, ठीक है। तो जितना करना है मैंने आपको समझा दिया है, तो आप उसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे, सारे वर्क को अपनी बुक में सॉल्व, सॉरी बुक और कॉपी दोनों जगह सॉल्व करेंगे और बुक के भी वर्क को और कॉपी के भी वर्क को दोनों को सेंड करेंगे फॉर द करेक्शन। बच्चों MATHS को बहुत ध्यान से पढ़िए, अगर आप ध्यान लगा के पढ़ेंगे तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, इसमें कभी भी कुछ नहीं रटना पड़ता है अगर आप अपना दिमाग यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग न्यू टॉपिक को डिस्कस करेंगे।